हुआ हमारे चैनल में स्वागत है मेरा नाम है तो आज की वीडियो में में लेकर रहा हूं सेक्टर 7 का दूरपंडाल तो सेक्टर 7 में भी बहुत अच्छा दूरपंडाल बना हुआ है यहां पर जंगल सफारी का इस्ट्रक्चर है वो बनाया गया है जंगल सफारी का है आपर जाकी देखने को मिलेगा तो चलते हैं सेक्टर 7 का दूरपंडाल देखने के लिए और वीडियो अच्छा लगए तो लाइक और कमेंट कीजिए तो आज है नौरात्री का सात्वा दिन रासता है वहां से यहां तक आप पहुच्छ सकते हों किमाइश एक्टर 7 के दूरपंडाल रोटi के आसपास ही मेर्वीड मेर्म और工's कर तो अब कर सकते हो विडियो जफ़िए जोडिया गीट पर जंगल सफारी यह जो एरिया है वहां पर जूला बना हुआ है और इधर देख सकते हैं और किन्ना भीड है तो नवरात्री के आप पंच्वी के बाद आते हो तो इसी तरह का भीड दिखाई देता है सामने इसका प्रवेजवार है हम पंडाल में जाने वाले उसका मेंड गेट बना हुआ है और यह जंगल सफारी का जो पंडाल बना बना हुआ है तो काफी बड़ा यहां पर श्टैच्टू बना हुआ है एक चैनल यहां पर देख पाऊगे कि और यहां से फिर आगे बढ़ते हैं तो जंगल क्या इस्टाइल भी बनाया गया है क्योंकि यह जंगल सफारी इसी कारण से सामने यहां पर हाथ से दिखाई दे रहा है वो इदना बड़ा हाथ थी है पहाड जैसे बना हुआ है और यह वन मानुस होता है उस तरह कर बना हुआ है आप भालू भी बहुत जाकते हो भालू जैसे भी दिखाई दे रहा है अरे पिछे बहुत बड़ा पहाड बना हुआ है चोटे बच्चे है यहां पर रहे है चोटे चोटे और भी बंदा है और यह है ना यह मगरमच है मगरमच की मुह से हमें घूसना पड़े गांदर मगरमच की मुँखते हुए आपको जा सकते हैं पर अपन डाल जेखने के लिए जहां पर दूर्गा जी का मूर्ती होगा अंदर बें मगरमच की मुँखते हुए तो पुड़ा अंदर के इस्ट्रक्चर देखो जिसे मगरमच की मुँखते हुए ना इसके अंदर अड़ी टैप से दिखाई दे रहा हैं जाए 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 जो बहुत ही सुंदर बना हुआ है जो बंगाली दूर्गा का मूर्ती है और अंदर का इस्ट्रक्चर देख सकते हो है जो मगरमच का मूँ होता है ना उस तरह का है और काफी अच्छा भी लग रहा है और लोग कई लोग तो डर भी रहते यार मगरमच की मूँख द्याओकर जाना पड़ेगा तो बहुत है सुंदरे पंडार बना हुआ है दूर्गमात्यकर दर्संग कर लिया है और यहां से हम लोग निकलते बहार सेवन का दूर्गा पंडाल देखके में एकजिट हो चुका हूं यहां से एकजिट था इसका और अंदर बहुत अच्छा मुना हुआ है जंगल का काफी अच्छा महौल है और जंगली जानवर भी आपको देखने को मिलेगा तो ऐसा लगए कि आप जंगल सफारी में ही गए जानवर को तो आज की वीडियो हम यही समाप्द करते हैं सेक्तर सिवन का जंगल सफारी का पंडाल बना हुआ है बहुत ही सुन्दार है आपको मिलते हम नए वीडियो के साथ तो पाली चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए थाइक्यू